Hello friends, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि RRB NTPC के जो EXAM है उसकी डेट है आ चुकी है, और मैं ये भी बताने वाला हूं कि जो अभी कुछ दिन पहले ऑडियो कॉल रिकॉर्डिंग जो है वो वायरल हुई थी उसके बारे में भी बात करने वाला हूं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए रेलवे भर्ती बोर्ड की पल पल अपडेट के लिए और गवर्नमेंट जॉब्स की सभी अपडेट्स के लिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये जो नोटिस है ये government of India ministry of railway railway recruitment board serial number zero one दो हज़ार उन्नीस से ये है जो रिलीज़ किया गया है, और इसके अंदर लिखा गया है seventh and last phase of exam schedule for CBT first it is propose to conduct. इसके अंदर सात आठ पॉइंट लिखे हुए हैं, मैं आपको बता देता हूँ इसके अंदर क्या कंक्लूजन निकलता है। इसके अंदर पहले पॉइंट के अंदर आपके लिए डेट दी दी हुई है सीबीटी फर्स्ट की, सेकंड वो सेवन्थ फेज़ के लिए जो कि है तेईस, चौबीस, छब्बीस और इकतीस जुलाई को जो है आपके EXAM कंडक्ट कराए जाएंगे। जो सेवन्थ फेज़ के लिए कैंडिडेट हैं उनकी जो संख्या है वो है 2.78 लाख कैंडिडेट जो हैं अभी बचे हुए हैं। और ये दूसरे पॉइंट में बताया गया है कि एस सी एस टी के लिए ट्रैवल अथॉरिटी के लिए उनको पास दिया जाएगा और एडमिट कार्ड जो हैं आपके चार दिन पहले डाउनलोड होंगे और ईमेल आईडी में ईमेल आईडी पर या मोबाइल नंबर पर आपको बता दिया जाएगा कि आपका EXAM कब है। और जैसा कि मतलब पिछली बार जारी हुआ था कोविड के लिए कि आपको मास्क पहन के जाना है, सैनिटाइज़र होने चाहिए, ये सब आपको इस नोटिस के अंदर बताया गया है। लास्ट नंबर देख लेते हैं eight. Candidate are also advise to careful read and comply with the instruction uploaded along with the e call letter. यानी कि ई कॉल लेटर पर जो भी आपकी इंस्ट्रक्शन लिखी होंगी आप उनको अच्छे से रीड कर लीजिएगा एक बार। Particularly on banned items, electronic gadgets such as mobile phones, pagers, watch watches, Bluetooth, यानी कि ये कैलकुलेटर वगैरह कोई भी मतलब ऐसी चीज़ आपको नहीं लेके जानी जिससे आपको ऐसा लगे कि आप पेपर में नकल कर रहे हैं या मतलब जो भी उन्होंने बैन कर रखा है उनमें से आप कोई भी चीज़ नहीं ले जा सकते। अब मैं बात करता हूँ कॉल रिकॉर्डिंग की। उसके अंदर ये बताया जा रहा था कि 28 तारीख से जो है 28 जून से आपके जो है सीबीटी फर्स्ट के सेवन्थ फ़ेज़ के जो हैं EXAM start हो जाएंगे। लेकिन मैंने उस वीडियो को अपोज करते हुए कहा था कि कोई भी ऑफिसर है अपने डिपार्टमेंट की जो इन्फॉर्मेशन है ऐसे लीक नहीं कर सकता कि आप अगर फ़ोन करें, नोटिस जारी होने से पहले आप अगर किसी भी ऑफिसर से फ़ोन करके ये चीज़ पूछते हैं कि आपका EXAM कब होगा या एडमिट कार्ड कब होंगे, ये तो बहुत मुश्किल है, रेयर केस है कि वो आपको बता दे। अगर आपका कोई रिश्तेदार है तो आपको बता सकता है, वरना तो आपको ये सब इन्फॉर्मेशन नहीं दी जाएगी। वो आपसे सिर्फ एक ही बात कहेगा कि आप नोटिफिकेशन का या साइट पर वॉच करते रहिए, जो भी नो, जो भी नोटिस आएगा आप उसके देखकर पता लगा सकते हैं कि आपके एडमिट कार्ड या शेड्यूल जो है कब जारी होंगे। तो वो वीडियो जो ऑडियो कॉल थी वो बहुत वायरल हुई। उसमें मैं इतना ही कहना चाहता हूँ आपसे कि आप ये बेकार की जो वीडियो वायरल होती है इन पर ज़्यादा फोकस ना करें, अपने EXAM पर ही फोकस ज़्यादा रखें, क्योंकि अब आपका जो सेवन्थ फ़ेज़ है वो चार दिन के अंदर ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद आपका जल्दी से जल्दी या तो आंसर की आ जाएगी दो हफ्ते के अंदर या तीन हफ्ते के अंदर आपके आंसर की आ जाएगी, और फिर रिज़ल्ट जिस दिन आएगा उस दिन ही आपके सी बी टी टू की डेट भी आ जाएगी कि आपका सी बी टी टू इस दिन होने वाला है। तो आप ये मान के चलिए कि आपके पास अब ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं। सी बी टी टू के लिए आपको अगर आप मान के चल रहे हैं कि आपको दो महीने तीन महीने मिलेंगे तो ऐसा नहीं है। रेलवे सिर्फ आपको दो से तीन हफ्ते ही देगा, क्योंकि टाइम बहुत ही निकल चुका है कोविड की वजह से। तो ये रेलवे वाले अपनी वैकेंसी को जल्दी से जल्दी कंप्लीट करना चाहते हैं, क्योंकि इसके बाद फिर RRC group D की जो वैकेंसी है वो भी काफ़ी बड़ी वैकेंसी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो और आप चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।